Hello friends, welcome back to Prem Bhatia. Anticoagulant के क्रम में इस बार का anticoagulant है heparin और heparin एक नेचुरल anticoagulant है। हमारे शरीर में ब्लड इसीलिए क्लॉट नहीं होता है क्योंकि हमारे शरीर में heparin नामक anticoagulant पाया जाता है। यह एक एसिड म्यूकोपॉलीसेकेराइड anticoagulant है जो कि एंटीथ्रोम्बिन है, अर्थात यह थ्रोम्बिन पर एक्ट करके क्लॉटिंग को रोकता है। आप जानते हैं कि तेरह क्लॉटिंग फैक्टर होते हैं, उसमें से थ्रोम्बिन भी एक क्लॉटिंग फैक्टर है। तो यह जो anticoagulant है वह थ्रोम्बिन पर कार्य करता है। इससे पहले हमने जो anticoagulant देखे थे वो कैल्शियम पर कार्य करते हैं, जैसे EDTA या सोडियम साइट्रेट। कैल्शियम जो क्लॉटिंग फैक्टर होता है उसको वो प्रिसिपिटेट करके क्लॉटिंग मैकेनिज्म में काम करने से रोकता है। और ये जो anticoagulant है heparin, यह प्रोथ्रोम्बिन को थ्रोम्बिन में कन्वर्ट होने से रोकता है, जिसके कारण जो क्लॉटिंग मैकेनिज्म है वो कंप्लीट नहीं हो पाती है, जिसके कारण ब्लड क्लॉट नहीं होता है। जिस ट्यूब में आपको heparin दिखाई देगा वो आपको एक ग्रीन कलर के टॉप वाली ट्यूब में दिखाई देगी। तो heparin के लिए ग्रीन कलर वाली ट्यूब उपयोग में ली जाती है। और अगर blood order की बात करें तो इसका क्रम काफ़ी बाद में, जैसे आप ब्लड कल्चर लेते हैं उसके बाद सोडियम साइट्रेट ट्यूब में लेते हैं रेड टॉप वाली, उसके बाद आपको Green Top वाली ट्यूब में ब्लड को कलेक्ट करना होता है। Green Top वाली ट्यूब में आप देखते हैं कि यह काफ़ी कम उपयोग में ली जाती है, हर किसी लैब में आपको यह देखने को नहीं मिलेगी। इसका मुख्य कारण है कि यह एक तो एक्सपेंसिव है, काफ़ी महंगी आती है ट्यूब। दूसरा देखते हैं कि इसकी जो क्लॉटिंग एक्शन होता है वो आठ घंटे बाद आ, कम होना शुरू हो जाता है, तो यह जनरली कम उपयोग में ली जाती है। और भी कई डिसएडवांटेज है जिसके कारण इस ट्यूब को उपयोग में नहीं लिया जाता है। जैसे इसको हीमेटोलॉजिकल टेस्ट में उपयोग में इसलिए नहीं लिया जाता है कि यह डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट को क्लम्पिंग को बढ़ावा देता है। तो अगर आप इसको हीमेटोलॉजी में उपयोग में ले लेते हैं तो हो सकता है कि आपकी वाइट ब्लड सेल्स और प्लेटलेट्स काफ़ी लो देखने को मिलेगी। इसके अलावा आप इसको स्टेनिंग में भी उपयोग में नहीं ले सकते हैं, क्योंकि अगर हम रोमानोव्स्की स्टेन अगर हम उपयोग में लेते हैं तो इसका जो बैकग्राउंड होता है स्लाइड्स का वो आपको ब्लूश बैकग्राउंड आपको प्रोवाइड करता है। यह anticoagulant आपको ट्यूब की सरफेस पर सॉलिड फॉर्म में दिखाई देगा और इसकी 0.1 से 0.2 mg पर ml of blood के लिए पर्याप्त होगा। अर्थात आपको heparin वाली अगर ट्यूब बनानी है तो 0.1 से 0.2 mg पर ml blood के लिए उपयोग में ले सकते हैं। और आप देखते हैं कि ऐसे कौन कौन से टेस्ट है जिसको हम heparin वाली ट्यूब में अगर हम ब्लड कलेक्ट किया है तो उससे कर सकते हैं। heparin वाली ट्यूब में लिए गए ब्लड को हम हेपेरिनाइज्ड ब्लड कहते हैं और अगर प्लाज्मा है, अगर हम इसको सेंट्रीफ्यूज करते हैं तो इसको हम heparin प्लाज्मा कहते हैं। Heparin वाली ट्यूब में लिए गए सैंपल से हम बायोकेमिस्ट्री के टेस्ट कर सकते हैं। जनरली हम रेड टॉप वाली जो क्लॉट एक्टिवेटर वाली ट्यूब होती है उससे बायोकेमिस्ट्री टेस्ट लगाते हैं, लेकिन यदि हमें इमरजेंसी है, जल्दी टेस्ट करके देना है, तो जो ब्लड की क्लॉटिंग में जो टाइम लगता है उसको हम थोड़ा बचा सकते हैं और heparin वाली ट्यूब को सीधे हम सेंट्रीफ्यूज करके डायरेक्ट टेस्ट लगा सकते हैं। तो इसके लिए बायोकेमिस्ट्री टेस्ट के लिए इमरजेंसी में यह ट्यूब उपयोग में ली जाती है। इसके अलावा जो गैस के लिए टेस्ट होते हैं, गैस एनालिसिस के लिए जैसे एबीजी, उसके लिए भी ये ट्यूब उपयोग में ली जाती है heparin वाली। और ये जो anticoagulant है वो सेल्स की साइज़ में कोई फ़र्क नहीं लाता है। तो जो भी ऑस्मेटिक फ्रेजिलिटी वाले टेस्ट है उसके लिए यह ट्यूब उपयोग में ली जाती है। इसके अलावा भी बहुत सारे टेस्ट हैं जिसको हम heparin ब्लड से कर सकते हैं, जैसे osmotic fragility test, immunophenotyping, spoon haematocrit, lupus erythematosus cell preparations, iron profile, G six P D test, P K deficiency और इलेक्ट्रोलाइट्स, ये सारे टेस्ट हम heparin वाली ट्यूब से कर सकते हैं। इन शॉर्ट अगर बात करें तो सेल्स काउंट जैसे सीबीसी या ब्लड फिल्म प्रिपरेशन, पीसीआर, इसके लिए हम heparin वाली ट्यूब का उपयोग नहीं ले सकते हैं। जबकि बायोकेमिस्ट्री, गैस एनालिसिस या कोई इमरजेंसी टेस्ट है, biochemistry test, osmotic fragility test है, जी सिक्स पी डी या इलेक्ट्रोलाइट्स है, उसके लिए हम heparin वाली ट्यूब को उपयोग में ले सकते हैं। तो यह एक important anticoagulant heparin, I hope आपको पसंद आया होगा। तो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर लीजिएगा और फ्रेंड के साथ शेयर भी कीजिएगा ताकि उन्हें यह जानकारी मिल सके। तो चलिए मिलते हैं एक और नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए bye bye, thank you, thank you very much.